Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग देखने वाले हैं Price Action Trading Strategy. ठीक है, बहुत लोग प्राइस एक्शन प्राइस एक्शन तो बोलते हैं और प्राइस एक्शन को क्या समझते हैं? वो लोग ये समझते हैं कि प्राइस एक्शन का मतलब पैटर्न्स होता है, प्राइस एक्शन का मतलब हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न होता है, जबकि ये पूरी तरह से गलत है। ठीक है, आप लोग जब बोलते हो या फिर आपको जब प्राइस एक्शन ट्रेड करना है तो आपको ट्रेड करना है प्राइस के बिहेवियर को। अब प्राइस के बिहेवियर को ट्रेड कैसे करेंगे? जब प्राइस के बिहेवियर को समझेंगे, कब रिवर्सल आता है उसके पहले का क्या बिहेवियर होता है उसको समझेंगे, जब प्राइस किस तरह से बिहेव करती है अपने एक पर्टिकुलर जोन पे उसको बोलते हैं प्राइस एक्शन। तो प्राइस के बिहेवियर को स्टडी करोगे तभी तो आप स्ट्रैटेजी डेवलप कर पाओगे या फिर प्राइस एक्शन को ट्रेड कर पाओगे। ठीक है, तो पैटर्न्स वगैरह ये सारी चीज़ें तो काम करती नहीं है, ये आप लोग खुद ट्रेड करके चेक कर सकते हो। ठीक है, मेरे बोलने पे विश्वास रखने से अच्छा आप खुद ट्रेड कीजिए और फिर आप लोग रिजल्ट देखिए। ठीक है, मैं तो कुछ भी बोलूँगा, कोई भी कुछ भी बोलेगा, आपका काम क्या है, जो मैं बोल रहा हूँ उसको डायरेक्टली मार्केट से टेस्ट करना है। ठीक है, अब हम लोग डायरेक्टली स्ट्रैटेजी देखते हैं। जितने भी मेरे स्टूडेंट्स होते हैं, हमेशा मैं लाइव ट्रेडिंग कोर्स हो या फिर वर्कशॉप हो, हमेशा मैं उनको प्राइस के बिहेवियर पे ट्रेड करना सिखाता हूँ। मेरे लाइव ट्रेड्स अगर आप देखोगे अपने चैनल पे कुछ फ्री ट्रेड्स मतलब लाइव ट्रेड्स अवेलेबल है, उसको अगर चेक करोगे तो आपको डिटेल में पता चलेगा कि कैसे प्राइस के बिहेवियर को ट्रेड करते हैं। ठीक है, तो अब आज की स्ट्रैटेजी में आपको क्या पता चलने वाला है? आपको पता चलने वाला है कि मार्केट की साइकोलॉजी को रीड कैसे करना है, कब हमको मार्केट के पार्टिसिपेंट्स को कैसे रीड करना है, राइट, मार्केट के बिहेवियर को रीड कैसे करना है। तो डायरेक्टली हम लोग क्या करते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं और डायरेक्टली examples के बेसिस पे ही हम लोग इस स्ट्रैटेजी को सीखेंगे। ठीक है, कि price action, real price action क्या होता है, कैसे होता है, ये चीज़ हम लोग सीखेंगे। ठीक है, अब हमको ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है, यहाँ पे मैंने बॉक्स में मार्क कर रखा है, देखने को क्या मिलता है। सबसे पहले तो मार्केट ने यहाँ पे आया, यहाँ पे आया, नीचे जाने की कोशिश किया, राइट। फाइनली जब मार्केट ने एक ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे जाने की कोशिश किया, जाने की कोशिश किया, जाने की कोशिश किया, जाने की कोशिश किया, नहीं जा पाया। तो मेरा मार्केट से ये सवाल है, स्टडी करने का मैं आपको एक स्टाइल बता रहा हूँ कि अगर मार्केट को नीचे जाना होता तो इतनी देर टाइम पास क्यों कर रहा था, सबसे पहला ये क्वेश्चन है। तो ये बिहेवियर अपने को क्या बताता है मार्केट का कि हाँ मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट तो दिया है, लेकिन अब जो सेलर्स हैं उनमें स्ट्रेंथ नहीं बची है। स्ट्रेंथ और वीकनेस के ऊपर डिटेल में वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है। ठीक है, आप लोग इस तरह के प्रैक्टिकल वीडियोस अगर देखोगे तभी आप लोगों को ट्रेडिंग समझ में आएगी, ट्रेडर बन पाओगे, ट्रेडिंग कर पाओगे। ठीक है, अगर आप लोग क्रॉसओवर इंडिकेटर ये वो मूविंग एवरेज इसके पीछे भागोगे तो हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए और उसके बाद भी आप लोगों को चीज़ें समझ में ना आए। ठीक है, तो प्रैक्टिकल नॉलेज देखना है तभी अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना अगर जो मैं बोल रहा हूँ वो समझ में आ रहा है तो। ठीक है, ओके, तो यहाँ पे ये बिहेवियर अपने को क्या बताता है कि यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है या फिर दिन का लो ब्रेक कर चुका है या फिर जो भी है मार्केट ने एक बेयरिशनेस बेयरिश सेंटीमेंट बता चुका है, लेकिन अपने को ये दिखता है कि मार्केट तो सेम लेवल पे उसी जगह पे रुका हुआ है। मार्केट रेड कैंडल्स बना रहा है, मार्केट जाने की कोशिश कर रहा है, मार्केट छोटे छोटे रेड कैंडल्स बना रहा है, नीचे जाने की कोशिश तो कर रहा है, लेकिन क्या मार्केट जा पा रहा है? क्यों नहीं जा पा रहा है? क्योंकि सेलर्स यहाँ पे वीक है। तो सेलर्स अगर वीक है, मार्केट अगर ब्रेकआउट देने के बाद भी या फिर एक सेंटीमेंट बेरिश बनाने के बाद भी नीचे नहीं जा पा रहा है, तो फिर मार्केट कहाँ जाएगा? मार्केट ऊपर जाएगा ऑब्वियसली। तो ऐसे आप लोग स्टडी करके इस मोमेंटम को कैप्चर कर सकते थे, राइट। कब कैप्चर कर सकते थे, कैसे कैप्चर कर सकते थे? बिहेवियर को स्टडी करके। बिहेवियर क्या बोलते हैं? बिहेवियर ये बता रहा है कि मार्केट सेम लेवल पे हॉल्ट करा है, ना कि मार्केट नीचे जाना था अगर इसको तो ऐसा मोमेंटम कर देता, फास्ट मोमेंटम, एक कैंडल का हॉल्ट, फिर फास्ट मोमेंटम, फिर दो चार कैंडल का हॉल्ट, फिर फास्ट मोमेंटम, फिर दो चार कैंडल का हॉल्ट, फिर फास्ट मोमेंटम। तो ये सिग्निफिकेंट मूव दिख रहा है, लेकिन क्या आपने को ये पूरा सिग्निफिकेंट मूव दिख रहा है कि आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है, राइट। और एक चीज़ यहाँ पे अगर इस तरह से मार्केट बता रहा है या फिर इसको अगर गैप फिल करना होता तो ये फर्स्ट कैंडल से नीचे आ जाता, राइट। बहुत बार ऐसा भी देखा है ना आपने, मोमेंटम जो होता है, जो रियल मोमेंटम होता है वो तो फास्ट मोमेंटम हो जाता है, राइट। मार्केट किसके लिए वेट कर रहा है, तो यही अपने को चीज़ सीखनी है, यही स्ट्रैटेजी अपने को सीखनी है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अब मार्केट ने क्या किया, एक अच्छा खासा अपमूव स्ट्रॉन्ग मोमेंटम किया, ठीक है। अब स्ट्रॉन्ग मोमेंटम होने के बाद ये रेड कैंडल बनाया, फिर यहाँ पे ऊपर जाके फिर रेड कैंडल्स बनाए कंटिन्यूसली, फिर रेड कैंडल्स बनाए, फिर रेड कैंडल्स बनाए, फिर रेड कैंडल्स बनाए। लेकिन ये रेड कैंडल्स देखने के बाद, ये इस तरह का कोई पैटर्न देखने के बाद, या फिर ये बेरिशनेस देखने के बाद, या फिर मार्केट यहाँ पे जो रेंज बना रहा है ये देखने के बाद, अगर मार्केट को नीचे ही आना होता तो मार्केट यहीं से आ जाता, यहीं से आ जाता, यहीं से आ जाता, यहीं से आ जाता। इतना ज़्यादा टाइम पास क्यों करता या फिर इतना ज़्यादा वीक बिहेवियर क्यों करता मार्केट, राइट। अगर मार्केट स्ट्रांग है अप ट्रेंड में, ये प्रीवियस ट्रेंड क्या बता रहा है, प्रीवियस ट्रेंड अपने को बता रहा है अप ट्रेंड बता रहा है, राइट। अप ट्रेंड बताने के बाद ये स्ट्रांग मोमेंटम है और मार्केट अपने आप को भी हायर लेवल पर ही होल्ड कर रहा है। क्या मार्केट ने इमीडिएटली आपको इस तरह का कोई ऐसा कर्व बताया, क्या झुकाव मार्केट का आपको नीचे की तरफ दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। ऊपर जाने के बाद भले ही यहाँ पे पीछे अगर आप देखोगे थर्टी नाइन एट हंड्रेड की राउंड लेवल मिलेगी आपको, हो सकता है कोई रेजिस्टेंस भी मिल जाए यहाँ पे अगर आप चेक करते हो तो, राइट। तो रेजिस्टेंस क्यों ना हो, लेकिन क्या मार्केट उस रेजिस्टेंस पे या फिर उस बेरिश सेंटीमेंट को कंटिन्यू कर पा रहा है? क्या मार्केट में एक झुकाव आपको दिख रहा है? क्या मार्केट में आपको कोई ऐसा स्लैंटिंग सा मोमेंटम दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है। जो भी है मार्केट सेम लेवल पर ही ये नाटक कर रहा है। ऐसे आपको समझना है कैसे बिहेवियर होता है, क्या बिहेवियर होता है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पे, ठीक है। जब मार्केट गैप अप खुल चुका था, ठीक है, अब मार्केट अगर गैप अप खुल चुका था, इस जोन के ऊपर भी खुल चुका था, अगर ये बहुत ज़्यादा बुलिश होता तो मार्केट यहाँ से चला जाता ऊपर, यहाँ से चला जाता ऊपर, यहाँ से चला जाता, यहाँ से चला जाता, यहाँ से चला जाता, यहाँ से चला जाता। क्यों मार्केट इस जोन के ऊपर अब जाऊंगा मैं ऊपर, अब जाऊंगा मैं ऊपर, अब जाऊंगा मैं ऊपर, इस तरह से क्यों बता रहा है? ऐसे क्वेश्चंस अगर आप खुद से करोगे, ऐसे क्वेश्चंस अगर आप मार्केट से करोगे, ऐसा कितनी बार हुआ है ऐसा बैक टेस्ट करोगे तो आपको पता चलेगा मार्केट का बिहेवियर क्या होता है, ठीक है। बिहेवियर जिसको नहीं समझेगा वो लॉजिक पे कभी ट्रेड नहीं कर पाएगा, और लॉजिक अगर लॉजिक पे अगर ट्रेड नहीं कर पाएगा तो वो कभी ट्रेड नहीं कर पाएगा, क्योंकि लॉजिक ही सब कुछ है, ठीक है। मैं अगर आपको यहाँ पे बता देता ये मूविंग एवरेज है, मूविंग एवरेज के नीचे आता है तो सेल कर दो, आप ये ब्लाइंडली फॉलो कर लोगे, इसमें आपको कुछ हासिल नहीं होने वाला है, आपको जीरो परसेंट मार्केट समझने वाला है। तो हम लोग किस तरह से ट्रेड करते हैं, स्टूडेंट्स को मैं क्या सिखाता हूँ, मैं खुद कौन से बेसिस पे ट्रेड करता हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ विदाउट इंडिकेटर, इसको बोलते हैं प्योर प्राइस बिहेवियर के ऊपर ट्रेड करता हूँ, ठीक है। अब मेरे लाइव ट्रेड्स देख सकते हो, लाइव ट्रेडिंग कोर्स मैंने लॉन्च कर कर रखा है, ठीक है। थर्टी लाइव ट्रेडिंग कोर्सेज वीडियोज है इसमें, और न्यू ट्रेड्स भी अपडेट होते रहते हैं इसमें मेरे लाइव ट्रेड्स, ठीक है, हर महीने। तो ये चीज़ें इस तरह से मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक्चुअल में ट्रेड कैसे करना है। और एक्चुअल में अगर आपको यूट्यूब पे सौ चीज़ें हैं ना, काम में आने वाली सिर्फ पांच चीज़ें, ये पांच चीज़ें भी अगर आप सीख लोगे तो भी आपको ट्रेडर बनने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन आप लोग सौ चीज़ों में, हज़ार चीज़ों में कंफ्यूज हो रहे हो, ठीक है। तो जितने भी स्मार्ट लोग हैं, एक काम करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ हमारी वीडियोस देखिए, जितनी ज़्यादा लेटेस्ट लास्ट फिफ्टी वीडियोस देख लोगे तो आपका जो पिक्चर है, आपका जो ट्रेडिंग माइंडसेट है, जो अप्रोच है ट्रेडिंग की तरफ, वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल हम लोग देखते हैं, ठीक है। अब मुझे ये चीज़ बताइए कि यहाँ पे मार्केट ने क्या लिया था, सपोर्ट लिया था, सपोर्ट लिया था, सपोर्ट लिया था, सपोर्ट ब्रेक हो गया, राइट, सपोर्ट ब्रेक हो गया, बेरिशनेस भी शो किया, लेकिन इस बेरिशनेस शो करने के बाद भी मार्केट सेम लेवल पे यहीं पे टाइम पास क्यों कर रहा है? इसको अगर नीचे जाना था, इसको अगर एक बड़ा डायरेक्शन, बड़ा मूवमेंट नीचे के साइड करना था, तो इसको तो चालू रखना चाहिए ना अपना मोमेंटम। मुझे आप लोग एक बताइए, अगर आपको ए पॉइंट से दूसरी सिटी को जाना है, ठीक है, फॉर एग्जांपल ए सिटी से बी सिटी को आपको जाना है, तो जो डिस्टेंस है वो बारह घंटे का डिस्टेंस है, तो क्या आप दो तीन घंटा एक ही जगह पे टाइम पास करते हो क्या? नहीं, आपको डिस्टेंस जल्दी कवर करना होता है। आपको अगर बड़ा मोमेंटम करना है तो आप लोग उसी जगह पे टाइम पास नहीं करोगे। वैसे ही मार्केट का, मार्केट को अगर बड़ा मोमेंटम करना है तो मार्केट भी सेम लेवल पे टाइम पास नहीं करेगा। प्रीवियसली इसने बता तो दिया सेल ऑफ, सेल साइड का मोमेंटम, लेकिन इस मोमेंटम को कंटिन्यू नहीं कर पा रहा है मार्केट। मार्केट ने क्या किया, नीचे जाने के बजाय यहाँ पे रुकना चालू कर दिया। अब यहाँ पे रुक रहा है तो बचा क्या, ऊपर के साइड का मोमेंटम ही बचा, तो मार्केट ऊपर ही जाएगा। और ये चीज़ें मैं ऑफ मार्केट में या फिर होने के बाद नहीं बता रहा हूँ, लाइव ट्रेड्स में लाइव प्रिडिक्शन करके बताता हूँ, ठीक है, कि अब मार्केट ऐसा करेगा वैसा करेगा। बहुत सारे ट्रेड्स मेरे लाइव ट्रेड्स यहाँ पे अवेलेबल है, प्लेलिस्ट में चले जाइए, प्लेलिस्ट में आपको माई ट्रेड्स प्लेलिस्ट दिख जाएगी, उससे आप लोग सीख सकते हो, ठीक है। फ्री वीडियोस देखोगे तो भी मोर देन इनफ है, ठीक है। आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे, आपको सारी चीज़ें खुद से करनी पड़ेगी, एफर्ट्स लोगे तभी कुछ हो पाएगा, ठीक है। कोई भी चीज़ यहाँ पे फ्री में नहीं मिलती या फिर कोई भी चीज़ इतनी ईजी नहीं होती दुनिया में। आपको अगर आपकी एफर्ट्स लेने की तैयारी है तो आपके लिए सारी चीज़ें ईजी हो जाती है, ठीक है।
नेक्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे देख लीजिए मार्केट ने एक अच्छा खासा मूव किया, लेकिन क्यों मार्केट एक घंटा यहीं पे टाइम पास करता रहा? इस तरह से ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, लेकिन एंड में कहाँ पे आया? नीचे आया। क्यों आया? मुझे एक चीज़ बताइए, एक अच्छे खासे स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के बाद क्या मार्केट को ऊपर इस तरह से कंटिन्यू नहीं करना चाहिए था क्या? कंटिन्यू अगर इसको ऊपर ही जाना होता तो इतनी देर अगर इसने हॉल्ट किया है, इस तरह से कुछ ब्रेकआउट बताया, तो मार्केट को जो अपना एक मोमेंटम होता है इस तरह का हायर हाई और हायर लोज, राइट, इसको कंटिन्यू करते रहना चाहिए अगर ये ट्रेंडिंग मार्केट है तो। लेकिन मार्केट क्या करता है, मार्केट ऊपर तो आता है लेकिन यहाँ पे एक वीक बिहेवियर बताता है। बायर्स यहाँ पे वीक होते हैं और बायर्स अगर यहाँ पे वीक होते हैं, ट्राई करते हैं, मोस्ट ऑफ द कैंडल्स यहाँ पे कौन सी बनी है, क्या पैटर्न, किस तरह का सिचुएशन बनी है, ऊपर गया रिटेस्ट टाइप बताया और फिर से इस तरह का एक पैटर्न बन गया। ये पैटर्न बाइंग साइड का पैटर्न है, राइट। अगर ये बाइंग साइड का पैटर्न है तो इसको तो कंटिन्यू होना चाहिए था। क्यों मार्केट यहाँ पे ज़्यादा ग्रीन कैंडल्स बना के भी बाद में नीचे आता है? तो ये सारी चीज़ें आपको स्टडी करनी है, राइट। इसको ही बोलते हैं प्राइस बिहेवियर। बिहेवियर को रीड करोगे तो ही तो प्राइस एक्शन ट्रेड कर पाओगे। बहुत लोग ये मुझे क्वेश्चन करते हैं कि पैटर्न्स अगर काम नहीं करते हैं तो फिर प्राइस एक्शन कैसे काम करता है। तो किसने बोला आपको कि पैटर्न्स प्राइस एक्शन है? पैटर्न्स इज टोटली एक डिफरेंट चीज़ है और प्राइस का बिहेवियर या फिर जो बिहेवियर होता है प्राइस एक्शन, वो टोटली एक डिफरेंट चीज़ है, ठीक है। तो प्राइस एक्शन जब आप बोलते हो ना, प्राइस एक्शन ट्रेड करते हैं, तो आप बोलिए कि प्राइस के बिहेवियर को, या फिर आपको मैं मीनिंग बता देता हूँ, प्राइस एक्शन का मतलब होता है प्राइस का बिहेवियर, ठीक है। ये चीज़ आपको समझनी चाहिए। अगर आप लोगों को बहुत टाइम ऑलरेडी हो चुका है ना मार्केट में, तो आप लोगों को अच्छे से पता होगा कि पैटर्न्स कितने काम करते हैं, हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न कितना काम करता है, आपका डब्ल्यू पैटर्न, आपका एम पैटर्न, राइट, इस तरह का कोई डब्ल्यू पैटर्न होगा या फिर कोई inverted head and shoulders pattern होगा, तो ये कितना काम कर रहा है, ये सारी चीज़ें ये आपको पता होना चाहिए। इस तरह का कोई ब्रेकआउट होगा, यहाँ पे आप बाय करते हो, मार्केट तो आपका एसेलेट कर देता है। ये बहुत बार अगर आपको हो रहा है तो सोचना चाहिए ना कि पूरी दुनिया बोल रही है पैटर्न्स ट्रेड करो, लेकिन फिर भी मार्केट में तो पैटर्न्स ट्रेड नहीं कर रहे हैं, तो फिर क्या काम करता है, राइट। ऐसा खुद से सवाल पूछोगे तो आंसर्स मिल जाएंगे। मैं अगर यहाँ पे आके बोलूँगा पैटर्न्स काम नहीं करते तो उससे कुछ नहीं होने वाला। आप लोग खुद उसके एग्जाम्पल हो, आप लोग खुद उसको एक्सपीरियंस कर चुके हो, राइट। नहीं अगर कर चुके हो तो कर लीजिए एक्सपीरियंस, आपके लिए अगर काम करते तो डेफिनेटली उसके ऊपर काम कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट चीज़, यहाँ पे हमको क्या चीज़ दिखती है, दिन का लो ब्रेक होता है या फिर मार्केट एक बेरिश सेंटीमेंट यहाँ पे बताता है, गैप फिलिंग भी पेंडिंग है यहाँ पे। अब मुझे बताओ अगर गैप फिलिंग पेंडिंग है, ये सारी चीज़ें पेंडिंग है, तो मार्केट को इतना टाइम पास क्यों करने की ज़रूरत पड़ रही है यहाँ पे, राइट। क्या ऐसा सवाल आपने कभी पूछा है? नहीं पूछा होगा, राइट। तो नहीं पूछा है तभी तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मार्केट में आप लोग वही चीज़ें देख रहे हो जो यूट्यूब पे अवेलेबल है। आपको वो चीज़ें देखनी है जो चार्ट्स पे अवेलेबल है, ठीक है। यूट्यूब पे आपको बुकिश नॉलेज के अलावा कुछ नहीं मिलने वाला। ये पैटर्न, ये वो पैटर्न, ये इंडिकेटर, वो इंडिकेटर, ठीक है। रिस्क मैनेजमेंट पे बोल देंगे, ये सारी चीज़ें बोलेंगे, लेकिन डायरेक्शन को कैसे पता लगाना ये कौन बोलेगा?
हम लोग, मैं मेरे स्टूडेंट्स को वही चीज़ें सिखाता हूँ, डायरेक्शन कि डायरेक्शन कैसे पता लगाना है, ठीक है। डेल्टा गामा थीटा ये तो सीख लेंगे, यूट्यूब पे भी मैंने वही वीडियो बना रखी है कि डायरेक्शन को कैसे हम लोग पता लगा सकते हैं। Live bank Nifty predictions with live trade यहाँ पे आप देख सकते हो। चार्ट एनालिसिस मास्टर क्लास के तीन पार्ट आ चुके हैं, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री। वो अगर देखोगे तो आपको ईजिली पता चल जाएगी, सारी चीज़ें पता चल जाएगी, ठीक है। लेकिन आप लोगों को वीडियोज़ नहीं देखनी है, आप लोगों को चाहिए कुछ शॉर्टकट, कुछ स्ट्रैटेजी, तो फिर थोड़ा सा मुश्किल होता है, राइट। तो यहाँ पे इस एग्जाम्पल में अपने को क्या देखने को मिलता है कि मार्केट नीचे तो आया लेकिन फिर रिटेस्ट करके नीचे नहीं जा पाया, नीचे नहीं जा पाया, नीचे नहीं जा पाया। तो नीचे नहीं जा पा रहा है तो लेकिन लोग तो यहाँ पे सेल पोजीशन बना रहे होंगे क्योंकि उन्होंने बुकिश नॉलेज सिखाया, दिन का लो ब्रेक हुआ सेल कर दो, गैप फिलिंग पेंडिंग है सेल कर दो, राइट। तो उनके भरोसे पे ही तो, उनके एसएल हिट करने ही तो मार्केट ऊपर जाएगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें इस तरह से काम करती है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए मार्केट ने एक जोन का ब्रेकआउट दिया, राइट। ये जोन हमने मार्क कर दिया, जोन का ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट टाइप बताया और फिर ऊपर जाने के बाद इतना इसको होल्ड करने की जरूरत क्यों पड़ गई, राइट। ब्रेकआउट हो गया, रीटेस्ट हो गया, सब कुछ हो गया ना। जितने भी ब्रेकआउट ट्रेडर्स हैं, हम लोग तो ब्रेकआउट ट्रेड नहीं करते, लेकिन अगर कोई करता है तो उनके लिए सारे कंफर्मेशन मार्केट ने बता दिए। तो फिर मार्केट इस तरह से ये बिहेवियर क्यों बताने लगा, राइट। ये चीज़, ये बिहेवियर ही आपको मार्केट समझने में हेल्प करेगा, ठीक है। 90% काम है प्राइस के बिहेवियर का। प्राइस का बिहेवियर समझ लो, सेटअप स्ट्रैटेजी कुछ काम की नहीं होती अगर प्राइस बिहेवियर समझ गए। जैसे कि मुझे, मैंने यहाँ पे इंट्राडे में ट्रेड भी लिया था, राइट। अगर आप डेट चेक करते हो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का लाइव ट्रेड या फिर TELEGRAM पे चेक कर लेना, आपको ज़रूर मेरा ट्रेड मिल जाएगा, ठीक है। या फिर लॉजिक बिहाइंड माई ट्रेड इस वाले वीडियो में ही शायद उस दिन का ट्रेड है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि कैसे हमको ट्रेड करनी है, राइट। तो बिहेवियर समझ जाएगा तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। अब लास्ट एग्जाम्पल, लास्ट दो examples देख लेते हैं। मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, एक बहुत अच्छा ब्रेक सेल ऑफ वाला मोमेंटम बताया। सेल ऑफ वाला मोमेंटम बताने के बाद यहाँ पे मार्केट ने एक जोन को भी ब्रेकआउट कर दिया, राइट। ये सपोर्ट जोन, सपोर्ट जोन और ये सपोर्ट ब्रेक, राइट। अब ब्रेक होने के बाद इतनी देर मार्केट को क्यों लग रहा है नीचे जाने के लिए, रीटेस्ट करने के लिए, रीटेस्ट करने के लिए, राइट। रीटेस्ट किया, रीटेस्ट किया, रीटेस्ट किया, रीटेस्ट किया, नीचे क्यों नहीं जा रहा है? सेम लेवल पे हॉल्ट करेगा मार्केट, तो सेम लेवल पे ट्रेड कर रहा है। बताने को यहाँ पे कुछ भी बता देगा तो ऐसे नहीं होता है। तो यही तो बिहेवियर, यही है प्राइस का बिहेवियर कि प्राइस सेम लेवल पे हॉल्ट कर रही है, प्राइस नीचे नहीं जा पा रही है, प्राइस ज़रूर रीटेस्ट तो कर रही है। इसका मतलब क्या है, ये सेटअप देखने को बाद, देखने के बाद बहुत सारे सेलर्स यहाँ पे एक्टिव हो रहे होंगे, यहाँ पे सेल कर रहे होंगे, यहाँ पे सेल कर रहे होंगे, क्योंकि सबने ब्रेकआउट वाली चीज़ें सीखी है तो हर कोई ब्रेकआउट के बाद सेल कर रहा होगा यहाँ पे, और हर कोई सेल तो कर रहा है लेकिन मार्केट तो नीचे नहीं जा रहा, तो मार्केट कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। अब ऊपर एक बड़ा मोमेंटम भी तो हो सकता है, क्यों हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे सेलर्स के यहाँ पे एसएल अवेलेबल है, ठीक है। अब लाइव मार्केट में आज की बात कर लेते हैं, ठीक है। अब आज की बात अगर करोगे, ये लाइव मार्केट चल रहा है, सुबह से मार्केट नीचे आ चुका है, राइट। अब सुबह से मार्केट नीचे आया, इस जोन को ब्रेक किया, गैप फिलिंग पेंडिंग है, ये बच्चे बच्चे को पता है कि हाँ गैप फिलिंग पेंडिंग है, ये है वो है। तो मुझे ये चीज़ बताइए, यहाँ से यहाँ तक तो कंटिन्यू मोमेंटम किया, लेकिन यहीं पे मार्केट इतना हॉल्ट क्यों करने लग गया, राइट? और हॉल्ट करने के बाद कहाँ जाएगा मार्केट? ऊपर जाएगा। तो ये लाइव मार्केट में आप लोगों के सामने एग्जाम्पल चालू है कि बिहेवियर का रोल कितना बड़ा होता है, राइट। यहाँ पे भी बताया नीचे जाएगा, यहाँ पे भी बताया नीचे जाएगा, यहाँ पे भी बताया नीचे जाएगा, बहुत देर से बता रहे हैं, यहाँ पे भी बता दिया, लेकिन क्या जा पाया कि नीचे? नहीं जा पाया, क्योंकि यहाँ पे रिटेलर्स यहाँ पे बाइंग साइड थे, यहाँ पे बाइंग साइड थे, यहाँ पे बाइंग साइड थे, यहाँ पे भी बाइंग साइड थे, लेकिन फाइनली रिटेलर्स कहाँ पे एक्टिव होते हैं? यहाँ पे सेल करने के लिए एक्टिवेट होते हैं। और जब रिटेलर्स सेल करने के लिए एक्टिवेट होते हैं तो मार्केट उनके एसएल हिट करने ज़रूर जाता है, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी। समझ में आई तो लाइक कर देना। बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज अपने चैनल पे अवेलेबल है। ये वीडियोस आपको ट्रेडर बनाने के लिए मोर देन इनफ है, ठीक है। महंगे महंगे कोर्सेज करने से अच्छा वीडियोस देखिए, बहुत ज़्यादा आपको हेल्प हो जाएगी, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, ठीक है। Thank you so much for watching this video guys, see you in the next video. Thank you.